मुख्यमंत्री बनने के बाद चंपई सोरेन ने पहली बार अपने हाथों से छात्रों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया। दो हज़ार चार सौ चौवन अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र बांटकर सरकार अभी इसे सेलिब्रेट ही कर रही थी कि तब तक इस पर सवाल खड़े होने शुरू हो गए। सोशल मीडिया पर आज सुबह से ही लगातार ये सवाल खड़ा किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ज़्यादातर बाहरियों को मौका दिया गया है इस नियुक्ति में। आप सब जानते हैं कि कल राजधानी रांची में झारखंड के मुख्यमंत्री ने जेएसएससी, जेई, पीजीटी सहित दो हज़ार चार सौ चौवन अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया गया था। बीजेपी के नेता से लेकर छात्र तक कुछ स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए छात्र कहाँ के रहने वाले हैं जिनका चयन हुआ है उसे लाल घेरा में घेरते हुए जो आप स्क्रीन पर देख भी सकेंगे इस वक्त, ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादातर बाहरियों का सिलेक्शन हुआ है। चंदन क्यारी से विधायक हैं और नेता प्रतिपक्ष हैं अमर बावरी, उन्होंने एक लंबा सा ट्वीट किया है और लिखा है कि झामुमो कांग्रेस राजद की गठबंधन सरकार और कितना ठगिएगा झारखंडियों को, जहां हमारी पूर्ववर्ती सरकार ने यह सुनिश्चित किया था कि जिला की नौकरी उसी जिले के बच्चे को मिले, वही इस युवा विरोधी झारखंड विरोधी झामुमो कांग्रेस राजद सरकार ने पहले 60-40 की नीति लागू की। अब स्थिति देखिए, तकरीबन सभी नौकरियां राज्य के बाहर के लोगों को दे दी गई। जेएसएससी जेई में अंतिम रूप से चयनित इस लिस्ट को ध्यान से देखिए, चयनित उम्मीदवारों के गृह जिले के कॉलम को भी देख लीजिए, स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। कुछ दिन और बस राज्य का युवा आपको करारा जवाब देगा। गोड्डा से बीजेपी के विधायक हैं अमित मंडल, भाजपा के प्रवक्ता भी हैं, उन्होंने भी इस पर सवाल खड़ा किया है और लिखा है कि हेमंत सोरेन पार्ट टू से अनुरोध होगा कि स्थानीय युवाओं के लिए सोचने वाली बात सिर्फ चुनावी स्टंट न हो। मेरा सरकार से सवाल है कि 60 प्रतिशत सबल सफल अभ्यर्थी गैर झारखंडी कैसे? जयराम महतो जो स्टूडेंट के मसले को लेकर हमेशा मुखर रहते हैं और फिलहाल गिरिडीह से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, वो लिखते हैं कि झारखंड पर देखिए कैसे बाहरियों का कब्जा है, लड़ाई इसी बात की है। वो स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं जिसमें कि जेई के जो अभ्यर्थी हैं जिनका नगर विकास विभाग में चयन हुआ है, उन, उन, उनका नाम और कहाँ के रहने वाले हैं ये कॉलम घेर कर ये दिखा रहे हैं कि किस तरह से बाहरियों का अधिक से अधिक सिलेक्शन हुआ है। तो इस वीडियो में हम लोग यही जानने की कोशिश करेंगे कि क्या सचमुच में ज़्यादातर बाहरियों का चयन हुआ है, ये जो पीजीटी और जेई के अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपा गया है उसमें। तो आपको शुरू से समझाते हैं कि कल आप सब जानते हैं कि पीजीटी और जेई के अभ्यर्थियों के बीच मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने नियुक्ति पत्र बांटा है, जिसमें कि कई जो है पीजीटी के अलग अलग सब्जेक्ट के जो अभ्यर्थी हैं वो हैं, जिसमें कि बायो के दो सौ तिरपन, केमिस्ट्री के दो सौ उनसठ, फिजिक्स के तीन सौ तेरह और जियोग्राफी के एक सौ पंचानवे हैं। इसके अलावा सात और सब्जेक्ट हैं जिनका अब तक जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हुआ है और वे अपनी नियुक्ति की लड़ाई सड़क पर उतर कर कर रहे हैं और सरकार से पूछ रहे हैं कि आखिर हमारी क्या गलती है और कोई सुनने के के लिए तैयार नहीं है। वे लगातार मंत्री, सरकार, नेता के पास जा रहे हैं और गुहार लगा रहे हैं कि हमारी कोई सुन ले। इसके अलावे सिविल जेई का जो है एक हज़ार दो सौ अड़सठ सिविल जेई को जो है नियुक्ति पत्र मिला। इसके अलावा ऊर्जा विभाग के तिरपन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिला। खान निरीक्षक जो है वो चौंतीस पद पर हैं। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के जो जेई हैं उसमें नौ का चयन हुआ है। इसके अलावा पाइपलाइन इंस्पेक्टर पंद्रह का हुआ है। पचपन स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर का हुआ है। तो क्या सचमुच में इनमें जो है ज़्यादातर बाहरियों का चयन हुआ है, यही समझेंगे। तो सबसे पहले ये जानना होगा कि अभी जो झारखंड में चयन हो रहा है वो किस नियम के आधार पर हो रहा है। आप सब जानते हैं कि पिछले लंबे समय से लगातार झारखंड में एक आंदोलन चला कि साठ चालीस नए चलतो, लेकिन झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार बनने के बाद इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में एक सरकार ने नियम बनाया कि जो झारखंड से मैट्रिक और इंटर करेगा, टेन और टेन प्लस टू करेगा, वही झारखंड के तृतीय और चतुर्थ वर्ग की परीक्षा में शामिल हो पाएगा। इसकी नियमावली, इसका नियमावली का जो नाम है वो दिया गया झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा संचालन नियमावली 2021। दरअसल ये जो नियमावली है ये हिमाचल प्रदेश से कॉपी किया गया और हिमाचल प्रदेश से इसे कॉपी तो किया गया लेकिन इस आधा कॉपी किया गया और आधा भूल गया गया। इसमें हिमाचल प्रदेश में ये था कि टेन प्लस टू तो था, इसके अलावा वहाँ का स्थानीय को भी मौका दिया जाएगा, ये भी जिक्र था। मतलब कि जो पंद्रह साल पहले से रह रहे हैं हिमाचल प्रदेश में, बोना, बोनाफाइड हिमाचली उसे उसे शब्द कहा गया था, उसे भी मौका दिया जाएगा। लेकिन झारखंड में जब ये नियमावली बनी तो यहाँ पर ये गायब कर दिया गया और यही वजह है कि इसे कोर्ट में चैलेंज किया गया और चैलेंज करने वाले में जो रमेश हांसदा का नाम सामने आया, जो भाजपा के नेता हैं, और वे कोर्ट में उन्होंने इसे गलत बताया और इस ये तर्क दिया कि आप समझिए कि अगर दो भाई हैं, एक भाई रांची में रह के पढ़ रहे हैं और एक भाई दिल्ली में रहकर पढ़ाई कर लिए, तो सरकार दिल्ली में रहकर पढ़ाई करने वाले जो भाई हैं उसे झारखंडी नहीं मानेगी। और कोर्ट ने इसे असंवैधानिक माना और 16 दिसंबर 2022 को इसे रद्द कर दिया गया। उसके कुछ ही दिन बाद हेमंत सोरेन की कैबिनेट ने इसे विलोपित कर लिया और जैसे ही विलोपित किया, झारखंड में ऑटोमेटिकली साठ चालीस वाली जो नियमावली है, जो नियम है, नियोजन नीति है, वो लागू हो गई। और ये हालांकि ऑफिशियली कहीं लिखित नहीं है ना कोई कहा कि साठ चालीस वाली है। वो मान के चला गया कि साठ जो है वो रिजर्व कैटेगरी के लिए है और चालीस प्रतिशत जो है वो ओपन फॉर ऑल है, मतलब चालीस प्रतिशत में भारत का कोई भी व्यक्ति शामिल हो सकता है। और उसी का परिणाम है कि ये चालीस प्रतिशत में शामिल हुए लोगों के लिस्ट है जो जनरल कैटेगरी के हैं, जिसे लाल घेरा में घेर कर घुमाया जा रहा है। दरअसल जैसे ही कैबिनेट से जो है टेन प्लस टू वाले जो नियोजन नीति है वो विलोपित हुआ, उसके बाद से माना ये जाने लगा कि साठ चालीस वाली नियोजन नीति तो लागू है और इसके अलावे उन्नीस सौ पचासी जो रघुवर दास वाली स्थानीय नीति है यहाँ की, वही लागू हो रही है। यहाँ तक कि जो पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय को नौकरी देने का जो बात सरकार की तरफ से लगातार किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि फैक्ट्रियों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी दी जाएगी, वो रघुवर दास द्वारा जो बनाया गया था संकल्प संख्या इकतीस अंठानवे, उसी के आधार पर ये नियुक्ति दी जा रही है। आप इसे ऐसे समझिए कि अभी जो स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र बन रहा है, जो ऑनलाइन फॉर्म है, उसमें लिखा हुआ है कि कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के संकल्प संख्या इकतीस अंठानवे दिनांक अठारह चार दो हज़ार सोलह की कंडिका दो में उल्लिखित शर्त संकल्प संख्या इकतीस अंठानवे के आधार पर जो है वो ये बन रहा है। तो इकतीस अंठानवे अठारह चार दो हज़ार सोलह, तो ये जो संकल्प संख्या का जिक्र है ये रघुवर दास के समय जो नियम बना था वही है और उसी के आधार पर अभी स्थानीय प्रमाण पत्र बन रहा है और उसी के आधार पर ये आ, आ, जो प्राइवेट कंपनियों में जो नौकरी है जिसका रिजर्वेशन की बात की जा रही है उसे मिल रहा है। लेकिन इस बीच जब ये मुद्दा गर्म हुआ कि साठ चालीस नए चल तो इसका आंदोलन बहुत जोर पकड़ा, तब उसके बाद सरकार के तरफ से जो है उन्नीस सौ बत्तीस खतियान कैबिनेट से पास हुआ, विधानसभा से पास हुआ, उसमें नियोजन भी जोड़ा गया और उसको रा, राज्यपाल के पास भेजा गया। राज्यपाल से जो है लौटाया गया, ये कहा गया कि सौ फीसदी जो है आप लॉक नहीं कर सकते। उसके बाद फिर से पास करके अभी राजभवन भेजा गया है। राजभवन में फ़िलहाल वो है, वो केंद्र जाएगा और केंद्र में भी जो है उसके बाद वो शामिल होगा, तब फिर यहाँ पर नियम बन सकते हैं।
The followup.in.